आज मैं बनाऊंगी सूजी का एकदम जालीदार स्पॉन्ज केक, बिना अंडे के, बिना ओवन के, बिना बेकिंग सोडा के, एकदम जालीदार। ये देखिए कितने अच्छे से इसमें जाली बनी है और कितना स्पॉन्ज बना है। जितना हम इसे दबाएंगे अपने आप उतना ही ऊपर उठ के आएगा, एकदम दुकान पे मिलने वाला cake. Hello guys, welcome to my channel reetukiduniya, हर हर महादेव। तो गाइस रेसिपी शुरू करते हैं। ये मैंने एक टीन लिया है, केक टीन। आप कोई भी स्टील का बर्तन ले सकते हैं। ये मैंने सिल्वर का लिया है और इसे हमें अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेना है चारों तरफ को। हमें इसे अच्छे से ग्रीस करना है तेल से। आप कोई स्टील का बर्तन भी ले सकते हैं। अब इसे हम हल्के सी मैदा डाल के अच्छे से कोट कर लेंगे। इसमें आप मैदा की जगह आटा भी डाल सकते हैं, क्योंकि हमें इसे आटे को तो बाहर ही निकालना है। तो ये देखिए अच्छे से कोट हो गया है, हमने एक्स्ट्रा मैदा बाहर निकाल दिए। तो अब हम लेंगे एक बर्तन और इसमें लेंगे हम एक कटोरी सूजी। एक कटोरी सूजी लेंगे तो हम इसमें एक कटोरी दूध लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें इसका अच्छे से घोल बना लेना है। अब इसमें हमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका अच्छा से एक बैटर बनाना होगा। हमें इसे ज़्यादा पतला भी नहीं करना और ना ही ज़्यादा टाइट रखना है, इसे हमें मीडियम रखना है। और हाँ गाइज, आप मेरे चैनल पे नए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। एक लाइक ज़रूर करें। तो ये मैंने इसमें एक चौथाई चम्मच नमक डाल दिया है। अब हम इसमें शुगर डालेंगे। तो ये गाइज मैंने चीनी को पीस लिया है, यानी चीनी का मिक्सी में पाउडर बना लिया है। या आप इसमें बूरा भी डाल सकते हैं, बूरा नहीं तो चीनी को मिक्सी में पीस सकते हैं। तो इसमें मैंने दो बड़े चम्मच चीनी डाल दी है, यानी चीनी को अच्छे से पीस लिया था उसका पाउडर डाल दिया है चीनी का। इसे हमें अच्छे से मिलाना होगा। इसे हमें अच्छे से मिला लेंगे और अब इसमें हम एक चम्मच ऑयल डाल देंगे। ऑयल से जो है हमारा केक जो है एकदम स्पॉन्ज और एकदम सॉफ्ट बनेगा। और ऑयल डालने के बाद इसे हमें अच्छे तरीके से मिलाना होगा, यानी जो हमारा ऑयल है वो एकदम अच्छे से बैटर में मिल जाए। ये देखिए हमें इस तरीके से घोल को बनाना है। तो ये देखिए आप इस तरीके का हम बैटर बना लेंगे, ना ही पतला और ना ही ज़्यादा टाइट। अब इसमें हम लेंगे एक इनो का पैकेट। तो ये देखिए इसमें हम पैकेट इनो का डाल देंगे और इनो का पैकेट डालने के बाद इसे हम अच्छे से दो से तीन बार चला लेंगे, हमें ज़्यादा नहीं चलाना है। तो ये देखिए हम इस तरीके से चला लेंगे। अब हमने जो एक बर्तन लिया था जिसमें हमने ऑयल को ग्रीस किया था, तो अब इसको हम सारे बैटर को उसमें डाल लेंगे। ये देखिए कितना सॉफ्ट बन रहा है ये बैटर हमारा। सारे बैटर को हमें इसमें निकाल लेना है।
ये केक बहुत ही अच्छा लगता है, खाने में एकदम सॉफ्ट होता है और एकदम स्पॉन्ज रुई की जैसा। तो ये देखिए, इसे हमें इसे टैप टैप कर लेना है, यानी अच्छे से फैल जाए। तो ये देखिए, मैंने पहले से ही एक प्लेट रखकर और उसमें स्टैंड रखकर और इसे भिगोने से फ्री हीट कर लिया था। आप नीचे प्लेट की जगह मैंने भिगोने की प्लेट रखी है, आप कोई तवा भी रख सकते हैं, तवे पे स्टैंड कर रख के और भिगोने से किसी बर्तन से फ्री हीट कर सकते हैं या कढ़ाई में भी कर सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने इसको रख दिया है। के ऊपर मैंने भिगोना रख दिया है। हमें ऐसा बर्तन रखना होगा जिससे कि भाप ना ना निकले और इसे हमें 25 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। और देखिए, अब 25 मिनट हो गई तो हम इसे चेक कर लेते हैं। 25 मिनट के बाद तो ये देखिए कितने अच्छे से पक गया है। तो हम एक टूथपिक लेंगे, उससे इसे हम चेक करेंगे। तो ये देखिए अच्छे से पक गया है, इसमें बिल्कुल भी नहीं लग रहा। हम इसे हम नीचे उतार लेंगे और इसे हम थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। यदि आपका केक कच्चा रह जाता है, टूथपिक से चेक करते हैं तो आप उसे थोड़ी देर के लिए और छोड़ सकते हैं गैस पर ही। तो ये देखिए अच्छे से ठंडा हो गया है, मैंने इसे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था। अब इसे हम एक चक्कू की सहायता से यानी नाइफ की सहायता से इसे निकाल लेंगे। और ये देख सकते हैं कितना स्पॉन्ज बना है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। एकदम जालीदार स्पॉन्ज। और ये देखिए ऊपर से भी ऊपर से भी कितना अच्छा कलर आया है। ये देखिए कितने अच्छे से दब रहा है, देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। और मैं आपको प्रेस करके दिखाती हूँ, जितना हम इसे प्रेस करेंगे ये अपने आप ऊपर उठ के आएगा। एकदम स्पॉन्ज बना है और इसे हमें बिना अंडे के और बिना ओवन के बनाया है। तो आप भी ऐसे बना सकते हैं इस रेसिपी को देखकर। अब इसे हम नाइफ से कट करेंगे और देखिए कितने आसानी से कट रहा है। और कटने के बाद आप देखिएगा कितने अच्छे से इसमें जाली आई है। तो ये देखिए कितना अच्छा बनके हमारा केक तैयार हो गया है। तो ये रेसिपी वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। के लिए मैं ऐसी ऐसी रेसिपी वीडियो लेकर आती रहूँगी। और लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भी ना भूलें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और हर हर महादेव।